आसान कुछ भी नहीं होता, उसे आसान बनाना पड़ता है। NEET की इस तैयारी में हम साथ हैं और हाजिर हैं हम एक और लेक्चर लेके, जहां पे हम देखेंगे one whole chapter in one sentence. I am Mridulika, stay tuned. Hello all and welcome back to NEETnow. One whole chapter in one sentence में कल हमने देखा था प्लांट किंगडम, आज हम देखने जा रहे हैं Animal Kingdom. जितने भी फाइलम हैं उनको हम कैसे याद रखें। देखिए, Animal Kingdom का मेन मकसद क्या है, आप अलग अलग फाइलम से एक कहते हैं कि अकोमोडेट हो जाएं, उनको समझ सकें, उनके एग्जाम्पल्स याद रखें और उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं वो याद रखें। अब इतने सारे फाइलम हैं कि सब कुछ याद करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो मैं आज भी आपको दूंगी एक सेंटेंस, वो सेंटेंस के थ्रू आप सारे फाइलम याद रखेंगे और उन्हीं के आगे आप लिख देंगे एग्जाम्पल्स। इसका बनाएंगे एक चार्ट और लगाएंगे वहाँ पे जहाँ पे आप पढ़ने बैठते हैं। हो गई रहा आसान। एग्जाम्पल से आप उसको पिक्चराइज करेंगे अपनी NCERT की बुक में देख के। उसको पिक्चराइज जैसे ही आपने कर लिया, आपको उस पर्टिकुलर फाइलम की सारी प्रॉपर्टीज़ याद आ जानी चाहिए। ठीक है, बस कोशिश करनी है कि एक बार वो प्रॉपरली पढ़ लें ताकि वो चीज़ आपके दिमाग में हमेशा के लिए फिट हो जाए। बहरहाल हम देखेंगे अपना आज का सेंटेंस, और आज का सेंटेंस है बड़ा इंटरेस्टिंग उन लोगों के लिए जिनको चाय पसंद है। सो, हमारा सेंटेंस है, पति कॉमन चाय पीते नहीं, असली असमीज मिले ऐसी है चाह। यानी कोई पर्टिकुलर बंदी है, उसके जो पति हैं वो कॉमन चाय पीना पसंद ही नहीं करते, उनको कॉमन चाय जो हम लोग लाते हैं वो पसंद ही नहीं आती। उनकी चाह है कि उनको असम की चाय मिले। सो सेंटेंस क्या है हमारा, पति कॉमन चाय पीते नहीं, असली असमीज मिले ऐसी है चाह, यानी कि असली आसामी चाय उनको चाहिए। अब देखेंगे ये जो सारे फर्स्ट अल्फ़ाबेट हैं, they stand for all the phylums that we have in our N C E R T text book. जो भी हमारी जो NEET के लिए prescribed N C E R T text book है उसमें जितने भी फाइलम है उसी पर्टिकुलर ऑर्डर में ये सेंटेंस है। कैसे है? पी से आपका है Porifera, सी Coelenterata जिसे हम कहते हैं निडारिया भी, ठीक है, अगेन सी Ctenophora, पी आया है आपका Platyhelminthes, एन से है आपका Nematoda या फिर Aschelminthes. अगेन ए Annelida, फिर ए है आपका Arthropoda, एम से है Mollusca, ई से है इकाइनोडर्मेटा, एच हेमिकॉर्डेटा, सी से कॉर्डेटा। हो गया आसान, हो गए आपके सारे फाइलम आ गए एक ही सेंटेंस में, एक छोटी सी जगह में आपके सारे के सारे फाइलम आ गए। अब हमें क्या करना है, अब हमें इनके एग्जाम्पल्स लिखने हैं, ठीक है। Porifera का है आपका यूस्पॉन्जिया, Coelenterata या निडारिया का है आपका ऑरेलिया या एडेम्सिया लिख लीजिए आप। Ctenophora का तो सबसे इजी है क्योंकि Ctenophora का एग्जाम्पल ही है Ctenophora. Platyhelminthes का हम लिखेंगे टेप वर्म जो कि हमको बहुत नुकसान करता है। Nematoda का राउंड वर्म या एस्करिस। Annelida का हम लोग लिखेंगे हिरुडिनेरिया। Arthropoda में हम डालेंगे अपनी प्यारी बटरफ्लाई को। Mollusca में आएगा ऑक्टोपस। इकाइनोडर्मेटा में हम लाएंगे एस्टेरियास को। हेमिकॉर्डेटा का एग्जाम्पल बनेगा बैलेनोग्लॉसस। एंड लास्टली कॉर्डेटा का आप लिख लीजिए मैन, कैट, डॉग, कुछ भी, कैंगरू, कुछ भी कुछ भी, ठीक है। तो इस तरीके से विद इन फाइव मिनट्स मैंने सारे फाइलम आपको बता दिए। विद इन फाइव मिनट्स ही मैंने आपको हर एक का एक एक एग्जाम्पल भी बता दिया। ट्रस्ट मी, अगर मैं कर सकती हूँ आप भी कर सकते हैं, याद होने भर की देरी है। सिंपल सा सेंटेंस है। अगेन, पति कॉमन चाय पीते नहीं, असली आसामीज मिले ऐसी है चाय, ठीक है। हर एक का जो फर्स्ट आपका अल्फ़ाबेट है वो आपको ध्यान में रखना है, बस उतना आपने ध्यान में रख लिया, ये सेंटेंस आपने ध्यान में रख लिया, your job is done. आपको कुछ और करने की ज़रूरत ही नहीं है। इसमें जैसे कि मैंने कहा कि एक चार्ट बना लीजिए, अगर आपको और ज़्यादा दिक्कत होती है यहाँ पे किसी और इंक से इनकी प्रॉपर्टीज़ छोटी छोटी मेंशन कर सकते हैं, जो भी प्रॉपर्टीज़ हैं एक एक लाइन छोड़ के बनाएंगे तो आपको लिखने में भी आसानी हो जाएगी। See, these are the methods and these are the tools that you use during last days of NEET, ताकि आप इसको इम्प्लीमेंट कर सकें और चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएं। कल हमने देखा था प्लांट किंगडम। प्लांट किंगडम पाँच मिनट में आप ख़त्म कर सकते थे कभी? नहीं, बट आपने कर लिया, ठीक है। आज देख रहे हैं हम Animal Kingdom. Animal kingdom भी आपने ज़्यादा से ज़्यादा इसमें दस मिनट लगेंगे आपको, एंड एवरीथिंग will clear. अब अगर मैं बात करूं जैसे फॉर एग्जांपल Nematoda की, ठीक है, एस्करिस पूछा आपके Exam में। एस्करिस को आप जैसे ही पिक्चर करेंगे, आप उसको ये सेंटेंस में डाल के देखेंगे, आपको पता चल जाएगा कौन से नंबर पे आ रहा है। Nematoda या Aschelminthes उसका फाइलम है, उसकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं वो आपके सामने आ गई, क्वेश्चन ख़त्म।
This is how you should do it. सिर्फ रटते जा रहे हैं कि ये फाइलम ये होता है, इसमें ऐसे सेगमेंटेड होता है, ये होता है, वो होता है, कॉर्डेट है कि नहीं, नर्व कॉर्ड है कि नहीं, सिर्फ ये करने से नहीं चलेगा। सिर्फ लिख देने से it's not going to work. ठीक है, आपको याद होनी चाहिए चीज़ें, और याद करने का सबसे सही तरीका होता है Mnemonics. काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि हर चीज़ के लिए Mnemonics नहीं यूज़ किए जा सकते, but I personally think it is a wonderful tool कि आपको कोई चीज़ रिवाइज़ करनी हो, कोई चीज़ याद करनी हो, उसके लिए बहुत कम टाइम में बहुत ज़्यादा मैटर आप इसमें समा सकते हैं। And that is what we need right now, that is what we need, क्योंकि अब बचे हैं बहुत ही कम दिन। अब इन कम दिनों में सबसे ज़्यादा फ़ायदा कैसे उठाया जाए ये सोचना है, ना कि इसके कि ये पर्टिकुलर दिन है मुझे इतना टॉपिक कवर करना है। अब टॉपिक कवर करने के डेज गए, अब आपको चैप्टर्स कवर करने हैं, और चैप्टर्स आपके तभी कवर होंगे जब आप पूरे तरीके से चार्ट्स पे आ जाएंगे। चार्ट्स पे आ जाइए, छोटी छोटी चीज़ों पे आ जाइए, ताकि आपको हर चीज़ रिवाइज़ करने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, सो ये है आज का हमारा Animal Kingdom, ये है हमारा आज का वीडियो। नेक्स्ट में हम किसी और चैप्टर को कम्प्लीटली देखेंगे या कोई पर्टिकुलर डिफ़िकल्ट चीज़ जो होती है उसको कैसे मैनेज करना है हम वो देखेंगे। ठीक है, I am hoping कि आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया हो, क्योंकि सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि जैसे ही कोई मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक उसका नोटिफिकेशन आ जाए। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में कुछ चैनल्स हैं, कुछ हैंडल्स हैं, अगर आप वहां फॉलो कर सकते हैं तो it will be great for you. साथ ही कमेंट करके हमें बताइए कि what kind of videos you want. हमारे पास कुछ कमेंट्स आए हैं and definitely will try and work hard कि हम उनको पूरा कर सकें। So stay tuned, keep studying and take care.